Hello student, आज हमनों class 10th का chapter, surface areas and volumes exercise 13.3 question number 5 देखेंगे, चली देखते question number 5 क्या कहा रहा है a container shaped like a right circular cylinder having diameter 12 cm and height 15 cm is full of ice cream, the ice cream is to be filled into cones of height 12 cm and diameter 6 cm having a hemispherical shape on the top, find the number of such cones which can be filled with ice cream देखें हम लोग एक cylindrical shape का, एक क्या है, cylindrical shape में क्या container है, जिसमें क्या है, पूरा ice cream भारा हुआ है और इस cylindrical container का height कितना है, 15 cm और diameter कितना दिया है, 12 cm और हम लोग से यह पूछ रहा आगे में, कि एक मतलब की कौन, मतलब की कौन, जिसे आप लोग ने बच्वन में ice cream खाया होगा, कौन के shape में रहता था, कौन के shape में रहता था, जो ice cream बेचता था, वो क्या करता था, पूरा ice cream क shape में बनता था, इस type से, तो हम लोग को वही पूछ रहा है, और हम लोग को height दिया गया, कितना है, 12 cm, और यह जो हम लोग का diameter है, कौन का diameter कितना दिया है, हम लोग को 6 cm, कौन का diameter कितना दिया, 6 cm, और यह इस बात को ध्यान से रखेगा, कि hemisphade भी इसके उपर है, क्योंकि ज है, तो दोनों का क्या होगा, radius झाल रेडियस सेम होगा, sorry, radius और डामेटर तोनों क्या होगा, सेम ऐगा कौन का होगा, क्योंकि, क्योंकि क्यों क्या बन रहे है, हम लोग का, हम लोग का hemisphade बन रहे, फिर क्या कर रहा है, find the number of such cones which can be filled with ice cream मतलब से हम लोग से पूछ रहा है कि कितना ice cream लब कितना ice cream लगेगा इस मतलब की कितना cone लगेगा कितना cone लगेगा कि उसमें पूरा ice cream क्या आ जाए आ जाए तो हम लोग को ये बताना है कितना number of cone लगेगा तो हम लोग का पूरा एस क्रoga क्रिम क्या हुजा है आज आजासे की दससक्राइबंे बताना नहीं कि कतना में और वायगा यह वह इसको लिखेंगे क्यों हikंति हाइट और 16 range लो कितना है। 15 संटिमीटर डामिटर और और सिलेंडर दीवन इसको माले है कितना धिया 12 सेंटिमीटर रेडियस क्या हो जाएगा सिलेडर का? डिवाइड कर देगे 2 से तो 21 जा 2, 26 जा कितना हो जाएगा? 26 जा 12, तो 6 आगा है कितना है कि रेडियस अब सिरेंडर 6? डायमेटर ओफ कौन कितना है? 6 एक । अब 6 से řिप्शा ये में कचल जाएगा to मन लिए बui an नमबरf V सारा आइसगी मथा फिल्द हो जाएगा अब देखे तो टमान लिए क्या होगा कि जो सिलेंडर का वोलियूं होगा फीलेंडर फोल्यों इसलेंडर फोलिक्षिए कि सेंसे योका 10 लोसे इस नहीं पता एक है कि वे पूरा के थे यहाँ नोग ने पुछ दूब हो न है, क्या करेंगे है, तो सबसे पहलें एक कॉन का निकाले, क्या निकाले गे, एक कॉन का दूब करेंगो इसे multiply करेंगे, तो हम लोग को पूतीर सथावल इसलिएगा लेकिन आप देखें हैंके ऊपर में किया है हेमिस्वेर भी है है इसका हेमिस्वेर क्या करेंगे volume of cone plus volume of hemisphere को डोनों को निकाल के अड़ करेंग और n से multiply करेंगे तो हम लोगे पता चलिएगा कितना cone में कितना number of cone में हम लोग का पूरा एसक्रीन का पुरा असक्रीम फिल्ल्ड हो झाएगा घर जाएगा चली देखते हम लों एक आर 1-100 sqaah- h square h प्लस क्या हो देगा 2 by 3 pi r2 का cube देखिए इसका हम लोग ने formula लिखा इसको हम लोग ने r1 माना था निच्छा लगो कोन का diameter और height और सबको क्या माना था r2, s2 और d2 हम लोग ने माना था तो हम लोग क्या करेंगे हापे सब में r2 का square और r2 का cube हम लोग ने कर दिये अब चलिए हम लोग इसका आगे देखते देखिए दोनों में pi ये common निकाल लेंगे हापे क्या हो जाएगा pi r1 का square h1 equal to n क्या हो जाएगा n pi bracket में क्या हो जाएगा हम लोग का 1 by 3 r2 का square h plus 2 by 3 और r2 का cube अब हम लोग क्या करेंगे जो बच गया उसको यहाँ पर लिख देंगे क्या क्या बच गया हम लोग का r1 का square h1 equal to n bracket में क्या हो जाएगा हम लोग का bracket में 1 by 3 r2 का square h plus 2 by 3 r2 का cube अब देखिए r1 r1 हम लोग का कितना है r1 हम लोग का है 6 r1 6 तो हम लोग का क्या हो जाएगा 6 का square into h1 कितना हो जाएगा h1 हम लोग का है 15 h1 कितना है 15 into n bracket में 1 by 3 r देखिए अब हम लोग का यह क्या है r2 का square r2 हम लोग कितना है r2 है 3 तो 3 का square into 3 का square into h कितना है h हम लोग का क्या हो जाएगा 2L 2 L प्लस 2 बाई 3 आप देखें, R2 हमलोग का कितना है? 3 है, R2 कितना है? 3 है, तो हमलोग करेंगे 3 का Q, अब चलिए, इसका हमलोग solve करेंगे, 6 का square कितना हो जाएगा? 36 हो जाएगा, इंटु 15, इक्वल्टू N आप देखें, कितना हो? 1 बाई 3, 3 का square 9, इंटु क्या हो गाइब 27 हो जाएगा आगे इन दोनों को मल्टिप्लाइ करेंगे तो हम लोग कितना आजाएगा 540 आजाएगा इक्वल टू एन आप देखे जो कैंसिल हो रहा है इसको हम लोग कैंसिल कर देंगे 313 हो जाएगा आप देखे प्लस अब इन दो यह दोनों भी कैंसिल हो रहा है तो डिवाइड में हम लोग का यह हो जाएगा इक्वल ठीम हो जाएगा व inhib में नमबर आखे अलूह आइंट हो जाएगा उग कि यही पूछ रहा था कि कितने कोन में पूरा आइस्क्रीम फिल हो जाएगा तो हम लोग को कितना या 10 आया 10 कोन में पूरा आइस्क्रीम क्या हो जाएगा फिल हो जाएगा और यही हम लोग क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा सो स्टुडेंट वीडियो पसंद आतो लाइक कीजिए सेर कीजिए कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थाइंक यू